मैं doctor S K Kulshrestha, Vardhman Mahavir खुला विश्वविद्यालय Kota में सहायक आचार्य अर्थशास्त्र के पद पर कार्यरत हूँ और आज हम चर्चा करने वाले हैं एक विषय Sampling के ऊपर। चूँकि हम सब जानते हैं कि Sampling एक महत्वपूर्ण विषय है और इसके दो आयाम होते हैं। हम Sampling को निकालते हैं पॉपुलेशन के द्वारा। पॉपुलेशन जो होता है, जिसको हम टोटल इन्यूमरेशन भी बोलते हैं, जिसमें सभी के सभी जो भी घटक होते हैं, जो भी एलिमेंट्स होते हैं, उनको लिया जाता है। सैंपल जो होता है उसमें से पॉपुलेशन के कुछ पार्ट को लिया जाता है। इस पूरी प्रोसेस को हम Sampling बोलते हैं। जैसे कि हम एक, एक उदाहरण देना चाहें, जनगणना। जनगणना, भारत की जो जनगणना दस सालों में होती है वो एक पॉपुलेशन या सेंसेक्स का उदाहरण होती है, जिसमें हम सभी के सभी एलिमेंट्स को लेते हैं। परंतु अधिकांश समय हम जब भी हम यूज करते हैं शोध विधि का, प्रविधि का या कभी भी, तो हम सैंपल लेते हैं उस पॉपुलेशन का। पॉपुलेशन कुछ किसी प्रकार की हो सकती है। पॉपुलेशन बेसिकली दो प्रकार की होती है। हो सकता है वो एक परिमित हो या अपरिमित हो, यानी कि जिसको हम काउंट कर सकते हो या काउंट नहीं कर सकते, ओपन एंडेड हो सकती है। तो आज हम बात करेंगे भाई हम Sampling की, पॉपुलेशन में से किस प्रकार से हम सैंपल को ड्रॉ करते हैं, उसके कैसे कर सकते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि पॉपुलेशन का एक पार्ट सैंपल होता है। जो पॉपुलेशन होते हैं जिसमें बहुत सारे घटक होते हैं, उसमें से कुछ को हम सैंपल के रूप में लेते हैं। सैंपल की जो प्रॉपर्टीज होती है उसको हम स्टैटिस्टिक बोलते हैं और पॉपुलेशन की जो प्रॉपर्टी होती है उसको हम पैरामीटर बोलते हैं। जैसे सैंपल का मीन हो गया उसको हम स्टैटिक बोलेंगे और पॉपुलेशन के मीन को हम पैरामीटर बोलेंगे। हम कोशिश ये करते हैं कि हम सैंपल के स्टैटिक के द्वारा या सैंपल की प्रॉपर्टीज के द्वारा पॉपुलेशन को एस्टिमेट कर सके या पॉपुलेशन के नियर बाय हम पहुंच सके। तो जिस प्रकार से इसमें दिखाया गया है कि स्मॉल एन से हमने सैंपल की प्रॉपर्टी बताई है और कैपिटल एन से हमने पॉपुलेशन की बताई है। म्यू से हमने मीन बताया पॉपुलेशन का, एक्स बार से हमने बताया सैंपल का मीन। उसी प्रकार से हमने स्टैंडर्ड डेविएशन का सिग्मा साइन और स्टैंडर्ड डेविएशन का साइन दे रखा है सैंपल और पॉपुलेशन के बारे में। अब जैसे कि ये फिगर हमको ये बता रहा है कि हम जब भी सैंपल स्टैटिस्टिक निकालते हैं या सैंपल के द्वारा पॉपुलेशन के पैरामीटर निकालने की कोशिश करते हैं तो हमारे पास एक संभावना होती है कि हम कितना उसके पास सैंपल की स्टैटिक पॉपुलेशन के पैरामीटर के पास पहुंचे।
तो इसमें जो रोल होता है वो होता है स्टैंडर्ड एरर का। स्टैंडर्ड एरर जो होती है वो सैंपल के mean plus minus standard error को हम जोड़ के हम ये 95 परसेंट पर, 90 परसेंट पर या 99 परसेंट पर हम कोशिश ये करते हैं कि हम पॉपुलेशन के पैरामीटर तक उसको बताने की कोशिश करें। अब जैसे सपोज करो हम, वो डिपेंड करता है कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है या हम हमने Sampling को कितने अच्छे तरीके से किया है। अगर हम सपोज करो 99 परसेंट हमारा सैंपल पॉपुलेशन के पास पहुंचता है तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे वन परसेंट डिग्री ऑफ फ्रीडम के साथ 99 परसेंट इस बात की संभावना रहती है कि हम सैंपल की स्टैटिस्टिक्स के द्वारा पॉपुलेशन के पैरामीटर को बता सकते हैं। पाँच परसेंट का अगर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस लेते हैं अपने, तो उसमें हम ये बता सकते हैं कि 95 परसेंट संभावना ये है कि हमारा सैंपल का जो मीन है वो पॉपुलेशन के मीन को बता पाएगा। तो जो जो सैंपल एरर होता है, Sampling एरर होता है या जिसको अपने स्टैंडर्ड एरर बोलते हैं, उसका फॉर्मूला होता है एस बटे under root N minus one. N minus one जो होती है टोटल एन में से वन इसलिए घटाया जाता है क्योंकि इसकी degree of freedom N minus one होती है। अब Sampling जो होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि Sampling एक प्रोसेस होता है क्या करने का, कि हमको पॉपुलेशन से सैंपल निकालने का एक प्रोसेस होता है। और सैंपल की आवश्यकता क्यों पड़ती है, तो सबसे इम्पोर्टेंट इसका रीज़न होता है टाइम और इसकी कॉस्ट, क्योंकि हम जब भी सर्वे करते हैं तो सर्वे एक बहुत बड़ा लेंदी प्रोसेस होता है और चूंकि हमको शोध के अंदर, Research के अंदर हमें समय हमारे पास लिमिटेड होता है और हमारे पास कॉस्ट भी उसकी लिमिटेड होती है, इस कारण हम जब भी Sampling करते हैं सैंपल के द्वारा हम पॉपुलेशन की बात बताना चाहते हैं। सबसे पहले हमको Sampling फ्रेम बनाना पड़ता है। Sampling फ्रेम का मतलब ये होता है कि हमको पॉपुलेशन से सैंपल तक पहुंचने का प्रोसेस क्या है। इसमें आपकी probability sampling, non probability sampling इसके पार्ट होते हैं। यानी कि आपको बताना होगा कि सबसे पहले आपने किसी, मान लो अगर आपको सपोज करो 50 पीपल चुनने हैं या 200 पीपल चुनने हैं या 200 कॉस्पेंट चुनने हैं आपको, या या सपोज करो आपको 250 सैंपल की आवश्यकता है, तो जब 250 सैंपल की आवश्यकता आपको है तो आप 250 सैंपल तक पहुंचने का प्रोसेस क्या है। इसके लिए आपके पास पता होना चाहिए कि आपका पहले बात तो एरिया ऑफ Research क्या है, उसके द्वारा आप किस स्तर तक वहां पहुंचेंगे। सपोज कीजिए जैसे कि 200 लोग, 200 आपको सैंपल चाहिए, 200 सैंपल में पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा भाई आपको डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन कैसे करना है, उसमें से लोगों का सिलेक्शन कैसे करना है, यानी एक पूरे प्रोसेस को जो बताने की प्रक्रिया होती है उसको हम Sampling फ्रेम बोलते हैं। Sampling फ्रेम के द्वारा हमको सैंपल तक पहुंचने के लिए दो तरीके होते हैं, एक तो प्रोबेबिलिटी Sampling होती है और एक नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling होती है। तो प्रोबेबिलिटी Sampling जो होती है उसका अभिप्राय क्या होता है, तो प्रोबेबिलिटी Sampling का अभिप्राय होता है कि यहाँ सभी सैंपल को Sampling में आने का अवसर मिलता है और ये अवसर पॉजिटिव होना चाहिए, यानी कि A sample drawn in a way to give every member of the population a known, it means non zero chance of inclusion, यानी कि कोई ना कोई संभावना हर सैंपल की होनी चाहिए आने के लिए, तो उसको हम प्रोबेबिलिटी Sampling बोलते हैं। तो जैसा कि इसमें बताया गया है कि देखो प्रोबेबिलिटी Sampling और नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling में बेसिक डिफरेंस ये होता है कि प्रोबेबिलिटी Sampling जो होती है प्रोबेबिलिटी बेस्ड होती है, उसमें सभी की आने की संभावना जो होती है नॉन जीरो होती है। और इस तरह जैसे जैसे डायग्राम में दिखाया गया है कि भाई कोई सा भी सिलेक्शन आप सैंपल के रूप में किया सकता है। वहीं नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling में थोड़ा सा बायसनेस होती है, उसमें आपके द्वारा दिशा तय की जाती है भाई किस प्रकार के सैंपल को किस आने की संभावना बनी रहेगी। यहाँ सभी की प्रोबेबिलिटी समान नहीं होती, इसलिए इसे नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling भी कहा जाता है। अब हम प्रोबेबिलिटी Sampling की सबसे पहले बात करेंगे। इसमें हम पांच टाइप की Sampling की बात करेंगे: simple random sampling, systematic sampling, stratified sampling, cluster sampling और मल्टी स्टेट Sampling. तो सबसे पहले बात बात करेंगे हम सिंपल रैंडम Sampling की। तो सिंपल रैंडम Sampling से का मतलब होता है कि यहाँ सभी को सैंपल में आने का इक्वल चांस मिलता है, यानी कि a probability sample in which every member of a study population has been given an equal chance of selection. तो इसमें सभी का को बराबर संभावना होती है। इसके कई तरीके होते हैं, जैसे लॉटरी मेथड होता है, टिब्बत टेबल होती है। लॉटरी मेथड में सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे आपने सभी के नंबर ढाल लिए, जिन जिनको आपको जैसे पॉपुलेशन में सपोज करो आपके पास टू थाउजेंड की पॉपुलेशन है, टू थाउजेंड की पॉपुलेशन में आपने सभी को कोई ना कोई क्रम, एक रोल नंबर या एक, एक क्रम दे दिया और उस क्रम को किसी ढोल में डाल दिया, या मान लो सपोज करो उसको उनमें से किसी, मान लो आपको टू हंड्रेड लेने हैं तो टू हंड्रेड का रैंडमली आपने सिलेक्शन किया बगैर इच्छा के। लॉटरी का मतलब ये होता है कि आपने उसको ड्रम में डाल के घुमा दिया और मन मर्जी से आपने टू हंड्रेड सैंपल लिया। टिब्बत टेबल भी इसमें आती है, टिब्बत ने एक टेबल बनाई है, उसके द्वारा अगर आप सैंपल कलेक्ट करते हैं तो उस, उसको भी अपने सिंपल रैंडम Sampling में कहा जाता है। डिफरेंस क्या है कि रैंडम Sampling, जो प्रोबेबिलिटी Sampling और सिंपल रैंडम Sampling में डिफरेंस ये होता है कि प्रोबेबिलिटी Sampling में सब के आने की संभावना पॉजिटिव होती है, नॉन जीरो होती है। इसमें सभी के आने की संभावना इक्वल होती है, इक्वल सिलेक्शन की संभावना सभी की होती है। जैसे कि चित्र में दिखाया गया है कि जैसे फिफ्टीन दे रखे हैं अपने पास पॉपुलेशन, उसमें से अपने को फाइव लोग को सिलेक्ट करना है, तो फाइव लोग हमने किसी प्रकार से भी सिलेक्ट कर दिए, रैंडमली सिलेक्ट करने हैं इसमें से, तो इसको अपने क्या बोलेंगे, सिंपल रैंडम Sampling बोलेंगे। उसके बाद आती है सिस्टमेटिक Sampling. सिस्टमेटिक Sampling का मतलब होता है probability sampling procedure that involve selecting Every kth element from a list of population elements after the first element has been randomly selected. इसका मतलब होता है अपने को पहला जो होता है उसको अपने रैंडम सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपने को एक प्रोसेस फॉलो करना है। सपोज करो आपको हंड्रेड लोग लेने थे, आपने पहला थ्री ले लिया, सेलेक्ट कर लिया किसी भी मेथड से, उसके बाद थ्री के बाद थर्टीन, ट्वेंटी थ्री, थर्टी थ्री, forty three, इस प्रकार से आप जिसके पीछे भी थ्री थ्री लगा हुआ है उन सबको आप सेलेक्ट कर सकते हैं दस को, तो डेट इज सिस्टमेटिक Sampling कहा जाता है। यानी कि सिस्टमेटिक Sampling में कोई ना कोई प्रोसेस फॉलो होना चाहिए। पहले के सिलेक्शन को आप रैंडम करना है और बाकी को आपको उसी सिस्टम से आपको सिलेक्ट करना है। आप जोड़ भी सकते हैं, जैसे सपोज कीजिए आपने फिफ्थ आइटम लिया पहला या फिफ्थ लिया आपने सेलेक्ट किया, उसमें आप फोर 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 भी आप जोड़ सकते हैं सभी में। जैसा कि एक एग्जांपल भी दिया गया है कि सपोज करो कि divide total number of element by the number of you want in your samples. आपको क्या करना है कि चौबीस पॉपुलेशन थी, उसको आपको छः में आपको सैंपल चाहिए, छः सैंपल चाहिए आपको। तो आपने क्या किया, आपने सेलेक्ट किया ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्स किया तो फोर आया आपके पास। तो आपने रैंडमली सेलेक्ट कर लिया उसमें से कोई सा भी, उसके बाद आपने हर फोर्थ आइटम लेना है, तो आपको क्या है, आपको सैंपल जो है छः का सैंपल ट्वेंटी फोर से आप ले सकते हो। जैसे कि बताया गया random select a number between one to four ले लें आप, और उसके बाद हर चौथा एलिमेंट आप लेते रहें तो भी इसको भी अपने सिस्टमेटिक Sampling कहा जाएगा। जिस तरह के एक डायग्राम में दिखाया गया, सपोज करो आपने दूसरा एलिमेंट सेलेक्ट कर लिया, तो दूसरे एलिमेंट के बाद हर आपने सपोज करो फोर्थ ले लिया, दूसरे के बाद फोर्थ ले लिया, उसके बाद फोर्थ ले लिया, उसके बाद कोई ना कोई एक सिस्टमेटिक अपने को फॉलो करना पड़ता है, that called systematic random sampling. Stratified sampling. तो स्ट्रेटिफाइड Sampling का मतलब होता है कि एक प्रोबेबिलिटी Sampling होती है, प्रोसीजर होता है that involve dividing the population in a group and और strata defined by the presence of certain characteristics and the random sampling from each strata. तो सबसे पहले मतलब ये पूछना चाहेंगे स्ट्रेटिफाइड का मतलब क्या होता है। तो स्ट्रेटिफाइड शब्द बना है स्टाटा से, स्टाटा का मतलब होता है ग्रुप। तो हमने को हमेशा इसमें ग्रुप का ध्यान रखना पड़ता है, यानी कि इसमें हमेशा अपने को एक ग्रुप बनाना पड़ता है। जैसे सपोज कीजिए, जैसे कि ये सपोज करो हमारे पास तीन ग्रुप हैं और तीन ग्रुप में से हमको एक ग्रुप में से दो लोग सेलेक्ट करने, दूसरे में से दो करने हैं और तीसरे में से एक ग्रुप करना है। तो इसमें क्या होता है कि ग्रुप हमारे द्वारा बनाया जाता है, हमें ग्रुप हमारे द्वारा बनाया जाता है, उसमें से सिलेक्शन जो होता है वो रैंडमली किया जाता है। जैसे कि सपोज करो आपको आ, कुछ ऐसे विद्यार्थी का सिलेक्शन करना है किसी स्कूल में से कि जो कि हर क्लास में से हो, तो क्लास तो अपने आप में ग्रुप है और उसमें से आपको रैंडमली सेलेक्ट करना है, तो ग्रुप तो दिया हुआ होता है और सिलेक्शन अपने तरफ से रैंडम किया जाता है, तो इसको बोलते हैं स्ट्रेटिफाइड Sampling. ध्यान रखने वाली बात इसमें यह है कि इसमें ग्रुप गिवन होगा और सिलेक्शन रैंडमली उसमें से करना होगा अपने को।
और उसके बाद जो क्लस्टर Sampling आती है, जिसकी बात हम करते हैं, क्लस्टर Sampling का मतलब ये होता है कि इसमें इसमें हमको क्लस्टर का रैंडमली सिलेक्शन करना पड़ता है। तो स्ट्रेटिफाइड में तो अपने को ग्रुप दिए थे उसमें से सिलेक्शन करना था, क्लस्टर में अपने को ग्रुप का ही रैंडमली सिलेक्शन करना पड़ता। अब इसका मतलब डेफिनेशन ये है कि probability sampling procedure that involve randomly selecting clusters of element from a population and subsequently selecting every element in each selected cluster for inclusion in the sample. तो इसमें बात यह है कि अपने को जैसे सपोज करो, एग्जाम्पल इसका लेते हैं अपने, कि अपने पास पांच ग्रुप थे, जैसे आपके सपोज कीजिए पांच क्लासें हैं, उनमें से पांच क्लासों में से कोई एक क्लास आपको रैंडमली सेलेक्ट करनी है, तो डेट कॉल्ड क्लस्टर Sampling. तो इसमें दो टाइप की Sampling आप कह सकते हैं, सिंगल स्टेट क्लस्टर Sampling हो सकती है और टू स्टेट क्लस्टर Sampling हो सकती है। सिंगल स्टेट क्लस्टर Sampling में जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि हमें एक ग्रुप का सिलेक्शन करना है, पर जैसे पांच क्लासें हैं, पांच क्लासों में से कोई कोई तीन क्लासेज अपने को रैंडमली सेलेक्ट करनी है, तो ये अपने को कहलाई जाएगी सिंगल स्टेट क्लस्टर Sampling. उसके बाद अगर सपोज करो हमको उन क्लासों में से भी, उनके अंदर से भी विद्यार्थी क्लास पहले अपने रैंडम सेलेक्ट करी, उसके अंदर से भी अपने ने रैंडमली उनकी मार्क्स के आधार पे या किसी और आधार पे उनको सेलेक्ट किया, विद्यार्थियों को सेलेक्ट किया, तो उसको बोलते हैं टू स्टेट क्लस्टर Sampling. तो उसके बाद आता है मल्टी स्टेट Sampling आता है। मल्टी स्टेज Sampling के अंदर क्या होता है, कई स्टेज होती हैं, इसको बोलते हैं probability sampling procedure that involve several steps such as randomly selecting cluster from a population, then randomly selecting element from each of the cluster. तो इसका अभिप्राय ये हुआ कि भाई अपने को सभी इसके स्टेप्स में रैंडम सिलेक्शन ही करना होता है। जैसे इसमें बताया गया है कि सबसे पहले आपने क्लस्टर सेलेक्ट कर लिए, क्लस्टर में से सब क्लस्टर सेलेक्ट कर लिए, उसमें सब क्लस्टर सेलेक्ट कर लिए, यानी कि रैंडमनेस जो होती है हर क्लस्टर में रहना चाहिए। सपोज करो आपने को इंडियन स्टेट, जैसे सपोज करो आप कंट्री के अंदर सिलेक्शन करना है, तो सबसे पहले आपने स्टेट सिलेक्शन किया, स्टेट को जब आपने सेलेक्ट किया तो रैंडमली सेलेक्ट किया, उस स्टेट्स में से आपने जो भी स्टेट सेलेक्ट किए उसमें से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किए, वो भी आपने रैंडमली सेलेक्ट किए, उस डिस्ट्रिक्ट में से आपने जो भी शहर सेलेक्ट किए वो भी आपने रैंडमली सेलेक्ट किए, और शहर में से जो population select, rural urban area select किया वो भी आपने रैंडमली सेलेक्ट किया। तो अगर हम रैंडमनेस को चार पांच जगह अगर आपने अप्लाई करते हैं तो उसको बोलते हैं हम मल्टी स्टेज Sampling. तो उसमें सबसे पहले क्लस्टर बनाना होता है, उसके बाद अपने को जैसा कि डायग्राम बनाया गया है कि पॉपुलेशन को डिवाइड करना है मल्टीपल क्लस्टर के अंदर, जैसा कि इसमें बताया गया है, उसके बाद अपने को और डिवाइड करते जाना है। पर हर जगह ध्यान ये रखना है कि हमको रैंडमनेस, यानी कि जहाँ भी है रैंडम का मतलब होता है कि बिना इच्छा के, यानी कि सबको इक्वल चांस मिलता रहे सिलेक्शन का, ये ध्यान रखने वाली बात है। तो इसके बाद हम आगे की स्लाइड्स में पढ़ेंगे कि नॉन प्रोबेबिलिटी Sampling क्या होती है, उसके तरीके क्या होते हैं। धन्यवाद।